हाई स्टुडेंस यौर मोस्ट वेलकम टो आवर चैनल इंग्लिस उर्दू टूटरियल सो स्टुडेंस हम लोग पिछले वीडियो में चैप्टर 6 यानि के कंपानि इंट्रेस के लेट आस सी बाइ कल्कुलेटिंग 6.1 के मैथ नमबर 1 से लेकर मैथ नमबर 15 तक सॉल्व कर चुके हैं तो इस वीडियो में हम लोग 16 नमबर मैथ को सॉल्व करना इस्टार्ट करेंगे तो चलिए 16 नमबर मैथ को परते हैं इस सिंपल इंट्रेस ऑफ ए सर्टन सम अफ मनी फोर वान इयर इस रूपीज फिप्टी तो बोलता है कि इस सिंपल इंट्रेस ऑफ ए सर्टन सम अफ मनी अगर एक सर्टन सम अफ मनी के सिंपल इंट्रेस एक साल में 50 रूपी होता है और कंपांड इंट्रेस दो साल में 102 रूपी होता है तो बोलता है कि latest right back calculating the sum of money and the rate of interest तो चलिए calculate करते है sum of money sum of money का मदद principle यानि कि principle calculate करते है और rate of interest यानि कि हम लोग को principle निकालना है और rate of interest निकालना है ठीक है simple interest एक साल के लिए कितना रुपे है 50 रुपे और compound interest कितना है दो साल के लिए 102 रुपे तो हम लोग को जो है principle निकालना है और rate of interest निकालना है तो चलिए लिख सकते हम लोग late let the principle be rupees x and the rate of interest rate of interest be r person माले के principle x रुपिया है और rate of interest कितना r person है तो लिख सकते in case of simple interest इन केस अव्सिंपल इंट्रेस प्रिंसिपल कितना रुपीज एक्स टाइम कितना one year simple interest में one year एक साल का interest पैचा सुब्या होता है तो टाइम एक one year हुआ rate of interest कितना r person माले therefore interest यानिके कि यह साइ सिंपल इंट्रेस कि एस आइ तो पी इंटू टी इंटू आर्वा हंड्रेट पी होगे सब्सक्राइब तो एक साल का सिंपल इंट्रेस कितना कि एका साल का सिंपल इंट्रेस पचाश पूपीया हुए तो 10 to the problem according to the problem xr by 100 equal to 50 the simple interest कितना आया xr by 100 और simple interest कितना थे 50 गया तो इसका मद़र किया ओभा xr by 100 equal to 50 दोनों ही तो simple interest है इसका मद़र दोनों equal हो गया तो यह equation वाल लेख सकते है now compound interest in case of now in case of compound interest compound interest principle x number of years two years क्योंकि दो साल का compound interest 102 रुप्य बोला है तो इसका सब्सक्राइब कितना हुए ताइन टू यह और रेट अफ इंट्रेस्ट आर परसं कि प्रिंसपल ही एक्स जो यह आपर simple interest में जो principle और रेट पिंट्रेस्ट है component में भी वही प्रिंसपल वही रेट आप इंट्रेस्ट होगा ठीक है तो दियर्फूर कि एंट्रेस्ट है एंट्रेस्ट होल एन एन कितना है तो यह होगा है सिद्ट्रेस्ट और रुपीज लिख सकते हैं और गंपूंडिने अंस में इंड एक्स टो यह एक्स या क्पाउंडूंड इनिते खूस partners करेंगे तो हम लोग यहां पर स्क्वार होगा सॉरी आपर छोड़ दिया है इसको रहे हैं तो इसको सॉल्व करेंगे X- derived, X- каз तो X- salad और यहापस प्रॉमूला पुट करेंगे A plus B whole square तो यहापस स्च्षाइ प्रॉमूला पुट करेंगे A plus B whole square का तो A plus B whole square का फ्रॉमूला क्या होता है A square plus 2 A B A square plus 2 A B प्लास B स्क्वर, B स्क्वर, R Y, 100, A स्क्वर, प्लास 2, A, B, प्लास B स्क्वर, ठीक है, तो इसको एगर स्वल गरेंगे, तो 1 का स्क्वर, 1, प्लास 2, 1, ज़र 2, 2, R, 100, A, B, 200, प्लास आर्व स्क्वर, और नीचे कितना मिलेगा, स्क्वर, कि एक स्कॵर कितना होता है, दस अजार, तो हम लोग候 यह मिलेगा, 1 प्लास 2R by 100 प्लास R स्कुर बाई 10,000 तो यहाँ पर अगर हमनों डार्टिक स्वाल करें तो ए प्लास 2R का फ्रमुला पूट करना से 1 A square 1 का स्कुर बाई होता है A square plus 2 2 A 202 और 2 A B प्लास बी स्क्वेर अर्गे स्क्वेर आर और नीचे 10,000 माइनस एक्स अगर वहार नहीं समझ में आये तो यहाँ पर देख लिए यहाँ आप लोग लंबा करके बना सकते हैं यह फोर्मुला पूट करके यह मिलेगा लास में आम लोग को ठीक है वन प्लास आरपाई स्कूर बाई 10,000 और स्कूर बाई 10,000 ठीक है तो अगर हम लोग यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है एक्स को अगर कूमल ले ले तो क्या मिलेगा हम लोग को वन प्लास 2RY 100 प्लास आर स्कूर बाई 10,000 माइनस एक्स को तो कूमल ले ले तो कितना मिलेगा वन मिलेगा कितना मिलेगा वन मिलेगा देखिए यहाँ पर एक्स है और यहाँ भी एक्स है तो एक्स कूमल ले तो क्या मिला 1 प्लास 2RY 100 प्लास आर स्कूर बाई 10,000 और एक्स को तो कूमल लिए तो क्या मिला मैंडस वॉन ताभी यह माइनस वन और यह प्लस वन कैंशल हो गया क्या मीला है तो आर वाई ए ए अंडरेड़ प्लास आर स्प्र वाई गोग संधोंड अब सरीफ 2 बच टू प्लास यहां पर आर रही घर रही रही ही एकार और एक सो कोमल ले लिए तो कितना रह गया नीची एक सो तो ये क्या हुए यह प्लास थो आपर तो इसको अगर स्व्iãoव करेंगे तो वाण छुव और Novemberट फ्लास यह हंड़ीड स्कूर भाइड के jała पर डारेक्द हम लीक लेए थूरा देख लेजिए अ धित्ट कि उर फोनल्ष ट्वान में र्चंड गें प्लासर्थ व disci और स्कूर अर्थ मालो यहसी को न्याथ विंडिटेस और कमपान इंट्रेस दो सब्सक्राइब कितना दिया है 102 रुपे तो एक्ट सब्सक्राइब तो यह भी क्या है compound interest है दो सल का, तो इह दूनों क्या हो जाएगा, equal to हो जाएगा, compound interest कितना दिया है, 102 रूपे, ठीक है, 102 रूपे, तो ये भी compound interest है, तो ये दूनों क्या हो जाएगा, equal to, ये लिख सकते है, equation 2, ठीक है, तो अब हम लोग लिख सकते हैं now putting the value of now putting the value of xr by 100 in equation 2 xr by 100 xr by 100 का value put करेंगे equation 2 में xr by 100 का value कितना है 50 तो xr के जगे हम लोग क्या लिखेंगे 50 xr by 100 के जगे 50 into 2 equation 2 क्या है xr के जगे क्या लिखें xr by 100 के जगे 50 डाड़े के बनाएंगे तो 2 प्लास आर भाई 100 और इधर 100 102 ठीक है इसको solve करने से और 50 कितना मिलेगा lcm 100 एकसो एकसो टूज़े 200 मतलब 100 टूज़े 200 200 प्लास आर मिलेगा और इधर 102 और solve करेंगे तो 200 प्लास आर यहां रहे जाएगा और इधर 100 और यह नीचे आके डिवाइल लग जाएगा 102 बाई 50 ठीक है और यहां लिखते हैं अच्छा यहां यहां solve करते हैं यहां पर तो अब चलिए यहां solve करते हैं cross multiple किसन होगा 200 into 50 कितना हो जाएगा और में लेखेंगे और में 200 into 50 कितना हो जाएगा 5010 000 10 123 प्लास आर के साथ करेंगे इदर 50R और इदर से cross multiplication करने से 102 को 100 के साथ तो 00 लग जाएगा 102 यानिके 10,200 ठीक है और 50R को इदर रख लेंगे और 10,200 और यह 10,000 इदर आने से माइनस होगा माइनस 10,000 और 50R 50 और 10,200 में 10,000 माइनस जाएगे कितना मिलेगा 200 और और को रख लेंगे 200 और 50 00 कैंसल 5,4 जा 20 और और यह कितना मिलेगा 4 तो और हम लोग किसको माने थे और हम लोग माने थे rate of interest को ठीक है तो rate of interest कितना मिलेगा therefore rate of interest तो rate of interest कितना मिलेगा 4 परसन ठीक है अगें putting the value of r in equation 1 अब फिर से अब दो r का value हम लोग के पास आ गिया है यहनि कि r का value हम लोग को मिल गिया तो r का value आप equation 1 में put करेंगे equation 1 में क्या है x r by 100 equal to 50 तो लिख सकते x r by 100 equal to 50 और r का value कितना है r का value 4 तो x into 4 by 100 50 और cross multiplication करेंगे तो यहाँ पर 4 x होगा और नीचे 100 का 100 और यहां 50 होगा और cross multiplication करेंगे तो कितना मिलेगा 4 x और इधर 50 0000 लगा दिजिए 5000 और x को रख लेंगे 5000 by 4 तो 5000 को 4 से काटने से कितना मिलेगा 1250 x को लोग कितना आईया 1250 तो एक्स हम लोग किसको माने थे एक्स हम लोग माने थे principle को किसको principle तो principle कितना होगा तो principle कितना कितना होगा principle रुपीज 1250 यानि कि 1250 rate of interest कितना 4% और principle कितना 1250 ठीक है यह दोनों क्या होगा answer होगा तो अब आईये 17 नमबर को solve करते है 16 और 17 दोनों ही same है यह आप लोग खुद कर सकते है तो चलिए फिर भी मैं solve कर जाता हूँ If simple interest and compound interest of a certain sum of money for 2 years are rupees 8400 and rupees 8652 then let us right by calculating the sum of money and the rate of interest या पर भी sum of money यानि प्रिंसिपल पुछा गया और rate of interest पुछा गया simple interest simple interest and compound interest for 2 years 2 साल के लिए simple interest और compound interest कितना है simple interest 8400 और compound interest कितना है 8600 बाउ तो हम लोग को जो है principle निकालने बोला है और rate of interest निकालने बोला है ठीक है तो चलिए 17 नमबर लिए रेक्ष करते लेट let the principle be rupees x and the rate of interest be r परसर माले के principle कितना एक और rate of interest कितना है r परसर है तो लिए क्या सेंप्ल इंप्रेंट्रेस इन केस आप सिंपल इंट्रेस प्रिंसल रोपीज एक्स ताइं टू यह स्ट्रियस बोला है ठीक है और रिट प्रस्ट तो देर्फोर ऐसा यह निश्मल इंट्रेस पी टींटो अर्वा हैं देर्फोर टींटो र्वाहि एंड्रेट कितना मिलगे हम लोग को कि यह तो देर्फोर है को ट्वेज़ टू टूंसे की न मिलेगा तो इस खाटेंस ना मिलेगा फिस्टी तो यह दूसाल का simple interest है यह दूनों क्या हो सकता है equal to हो सकता है ठीक है according to the problem में अब लिख सकते हैं now in case of compound interest तो इसको equation 1 मान सकते हैं ठीक है now in case of compound interest principle x number of years 2 तो यहनिके n कितना time कितना 2 years or rate of interest r% therefore amount amount का फ्रूम लग प्रिंसिपल इंटो 1 plus rr by 100 whole and n कितना 2 तो यह हुए है क्या amount तो देरफो ci component is compound interest निकालेंगे तो compound interest का formula क्या है amount minus principle तो amount यह amount हुआ amount minus principle यह हो गया क्या compound interest ठीक है तो इसको solve करेंगे एक्स का x ठीक है और यहाँ पर यह प्लास जोर स्क्वार का formula put करेंगे तो ए स्क्वार प्लास 2 a b यानि 2 r by 100 मिलेगा प्लास b square यानिके r by r by b square यानिके r का square r हो जाएगा और यह बी है r by 100 तो 100 का square कितना हो जाएगा डारेक दस हजार ठीक है और माइनस एक्स तो हम लोग क्या कर सकते हैं एक्स को common ले सकते दोनों जगे एक्स को में लेका 1 plus 2 r by 100 plus r square by 10,000 minus x को तो common लेते क्या बचेगा minus 1 तो minus 1 plus 1 cancel तो हम लोग क्या में एक्स 2 r by 100 plus r square by 10,000 अब एक चीज यह बर धिहान दीजिए हम लोग कोमन उसी इसाब से लेंगे के x r by 50 आप राना चाहिए क्योंकि यह बर एक्स रवाइ 50 है तो यहापर भी हम लोग को इस तरह से लेना के यहाँ पर हम लोगों को xry 50 जैसे मिले ठीक है तो एकस तो यह तो आर आरहाइड है तो आरह मुलें नहीं लेंगे और यहाँ पर 50 कॉमल ले लिए तो 52 जा 100 तो नीचे 2 मिलेगा ठीक है R कॉमल ले लिए और नीचे से 50 तो उपर 2 रहे गया क्योंकि R तो कॉमल ले लिए 2 बचा ठीक है और नीचे 50 कॉमल ले तो 52 जा 100 तो यहाँ पर नीचे भी 2 बचा उपर भी 2 बचा प्लास, R तो कमल लेड़े, तो R 2, R बजी या, एक R तो कमल ले ले, और 50 कमल ले, तो 50 कमल ले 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 ले, तो कितना मिला, यापर मिलेगा 200, याँनिकि 50 और 200 को मुलिट्प्ले करेंगे, तो कितना आ जेगा, 10,000 कितना 10,000 लिख सकते हैं तो इसको हम रूपर कार सकते हैं 202 तो XR by 50 क्या मिला 1 plus R by 200 ठीक है और इसको और भी यही पर स्टॉल्ब कर सकते हैं XR by 50 क्या जाएगा LCM 200 LCM 200 200 वंज़ 200 plus R तो यह क्या हो गया Components और Components बूट में दिया है कितना 8600 बाउन तो लिख सकते हैं according to the problem तो according to the problem में लिख सकते है XR by 50 XR by 50 इंटो 200 प्लास R by 200 इक्वाल टो 8652 ठीक है यह भी Compound Interest है और यह भी Compound Interest है तो दोनों क्या लिख सकता है equal to according to the problem में और इसको equation 2 लिख सकते है equation 2 ठीक है now putting the value now putting the value value of XR by 50 in equation 2 equation 2 में XR by 50 का value पूट करेंगे XR by 50 का value कितना 8400 ठीक है equation में तो XR by 50 का जगे क्या ले सकते है 8400 200 200 plus RY 200 equal to कितना 8600 ठीक है XR by 50 के वहल XR by 50 के जगे हम लोग क्या लिख के 8400 यह कहा से मिला XR by 50 equal to 8400 यहापर लिख दिया putting the value of XR by 50 in equation 2 ठीक है और तो यह 200 plus R by 200 इदर रही जाएगा रही जाएगा और यह क्या होजएगा 8600 बाउन यह आके डिवाइल लग जाएगा 8400 तो यह 202 cancel कर दिए नीचे नीचे काट सकते है जब बीच में बीच में equal to होगा ठीक है तो आप इसको cross multiplication करेंगे तो 200 को जब 200 को जब हम लोग किस से multiply करेंगे 84 से तो कितना मिल जाएगा हम लोग को 16800 मिल जाएगा कितना मिल जाएगा 16800 मिल जाएगा और 84 आर और इधर दो से जब दो से जब 8600 बाउन को मल्टिपले करेंगे तो कितना मिल जाएगा 17304 मिल जाएगा 17304 और 84 आर को रक लेंगी 17304 – 16800 और 84 आर 17304 मे 16800 मैने से कितना बचे गा तो मैनेस करके कितना मिल जाएगा 17,304 में 16,800 माइनस उजयन से कितना मिलेगा 504 कितना 504 तो 504 और और को डख लेंगे 504 भाई 84 इसको काटने से कितना मिलेगा 6 मिलेगा ठीक है तो देरफोर रेकोल नागिया 6 तो र क्या है rate of interest धेरफोर रेट of interest धेरफोर रेट of interest कितना 6 परशन पतीक है again पुटिंग देवेल्व अगान पुटिंग देवेल्व ओव आड इक्वे में उनने एक्वेशन वान में आर का वेलू पूट करेंगे तो एक्वेशन वान क्या एक्स आर बाई 50 इक्वेशन एक्वेशन एक्स आर बाई 50 एक्स आर कितना है एक्वेशन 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 एक 8400 और प्रस मल्टिप्लिशन करने से 6X इधर 5 से 540 का 0 580 40 42 90 तो इसको अगर यह डारेक्ट काड़ देंगे 670 40 तो यहाँ पर 50 के साथ 8400 को मल्टिप्लिशन करने से यहाँ पर और एक 0 लगेगा यहनिके काईदा इसे करा हजार दसजार यहनिके 84,000 हो जाएगा 84,000 तो यहाँ पर भी एक 0 लगेगा ठीक है तो 666 642 और कितना 0 चार्ज हो एक दो तीन 4 यह फो एक्सकों कितना आजएगा 70,000 तो एक्स हम लोग किसको माने थे principle को एक्स हम लोग किसको माने थे principle को दियरफोर principle रूपीस 70,000 ठीक है और rate of interest कितना है 6 परसन यह दोनों क्या हुए अंसर ठीक है यह भी अंसर और ये भी अंसर ठीक है तो I hope कि आप लोग वो समझ में आ गए है So thank you for watching Thank you for listening Have a beautiful day Ta-ta